तो यहाँ पे हम लोग बनाने लगे हैं टोस्ट। लाइट ऑफ होती थी ना, अंधेरा होता था तभी निकलते थे कि मालक सोएंगे नहीं तो चलो आओ पार्टी करिए। डिनर सेट के जो बर्तन थे वो हमने एक कार्टन में पैक कर लिए। नास पीटे काकरोचों का, चूहों का और छिपकलियों का घर है। हम लोग तो यहाँ मेहमान आए हुए हैं। बाकी पूरे घर में ना स्प्रे करवानी है और काकरोच ਵੇਖਿਓ ਨੱਚ ਨੱਚ ਕੇ ਮਰਨਗੇ। कि ये फूल भी उठा लेते हैं, स्प्रे के जरासीम ना इनके अंदर ना चले जाएं, लेकिन ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀਗਾ कि ऑलरेडी बहुत ਵੱਡਾ ਜਰਾਸੀਮ ਇਹ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾ। भाई को ये आइडिया नहीं था कि एक अदद पैड़ी लेना, इसके अंदर चूहा भी क़याम पज़ीर है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। शुरू करते हैं एक और इंटरेस्टिंग सा व्लॉग। तो यहाँ पे हम लोग बनाने लगे हैं टोस्ट, छोटी भाभी ही बनाने लगी हैं। तो तीन अदद अंडे लिए हैं क्योंकि हम लोग तीन ही अफराद हैं, मैंने भाई भाभी ने ही खाना था, नहीं बल्कि सोनिया ने भी खाना था जो हमारी हेल्पर है। चार अदद अंडे लिए हैं, उसमें जितने अंडे होंगे ना उतना ही उसमें दूध शामिल करना है और अकॉर्डिंग टू टेस्ट आपने चीनी शामिल करनी है। तो आज का व्लॉग जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आगे जाके पता चलेगा क्यों इंटरेस्टिंग है। चीनी जो है तीन से चार चम्मच ही डाली है और ये खुद ही मिक्स हो जाएगी, ज़्यादा ज़रा बीट करना पड़ेगा क्योंकि अगर पीसी हुई चीनी डालें ना तो इतना यब करना पड़ता है, तो इतना टाइम कहाँ से बंदा लेके आए। तवे को पहले देसी घी से ग्रीस किया है, उसके बाद जो मिक्सचर था उसके अंदर जो है ब्रेड का स्लाइस उसको डिप किया है, फिर हमने तवे के ऊपर रखना है। भाभी ने स्लाइसेस एक दूसरे के ऊपर ही रख दिए थे और ये तीन पीसेस वाला ना छोटे भाई का है, उसके पेट में दरअसल जो चूहे दौड़े थे उन खो ਪੈ ਰਹੀ ਸੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਤਿੰਨ ਪੀਸਾਂ ਵਾਲਾ और सोनिया का दो पीसीस वाला और मेरा एक वाला, क्योंकि मुझे इतनी भूख नहीं थी लगी तो मैंने जस्ट ना टेस्ट ही करना था कि कैसे बनते हैं ये टोस्ट भाभी के हाथ के। तो बाकी जो मिक्सचर बच गया था वो उसको वैसे ही ऊपर डाल दिया था। ये मीठे टोस्ट जो होते हैं ना इनका चाय के साथ ही मज़ा आता है। साथ मैंने चाय भी रख दी थी। तो मैं भाभी से पूछ रही थी कि ये जो तीन हमने लेयर्स लगाई हैं ये कुक हो जाएंगी, तो भाभी कह रही थी हाँ ये हो जाती है कुक और पता भी नहीं चलता। तो इस तरह अलग अलग से फ्राई करने से बेहतर है कि बंदा एक ही दफ़ा कर ले और मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसको बनाएं तो बिल्कुल अच्छे से कुक भी हो जाते हैं और जलते भी नहीं हैं। क्योंकि समटाइम बहुत ज़्यादा भूख लगी होती है और इतनी जल्दी हंडिया या चावल जो भी बनाना हो टाइम लग जाता है, तो ये झटपट में बन जाता है। बंदा ये बना ले, साथ चाय का कप बना ले और ऊपर हनी लगा ले तो मज़ा दोबारा हो जाता है। तो हमने तो थोड़ा सा शहद लगाया था, आप अगर जैम वगैरह लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, अदरवाइज़ वैसे भी खा सकते हैं। तो चावल रात के पड़े हुए थे, साथ मैंने वो गर्म कर लिए। हमने ना आज सारा ही किचन पैक कर देना था क्योंकि हमारे घर में बहुत ज़्यादा कॉकरोच हो गए थे। हमने फ्यूमिगेशन करवानी थी, इसके लिए हमें सारी packing करनी पड़नी थी। ये हमारे गैरेज में ना गटर का ढक्कन था तो इसको भी भाई ने ना प्लस्तर से सारा बंद कर दिया, कवर कर दिया कि कॉकरोच ना आए। इस गटर से जो निकलते थे वो थोड़े बड़े साइज़ के थे और जब लाइट ऑफ होती थी ना, अंधेरा होता था तभी निकलते थे कि मालक सोएंगे नहीं तो चलो आओ पार्टी करिए। और भाभी वापस आई थी ना छोटी भाभी, तो उनके बैग्स ये वैसे ही पड़े हुए हैं। एक्चुअली ये अनपैक इसलिए नहीं किए कि कॉकरोच का पहले ख़ात्मा, इनकी सफाई कर दें, उसके बाद ही अनपैक वो करेंगी।
क्योंकि उनके रूम की भी सारी चीज़ें ही हमने निकालनी थी, सारा सामान ही शिफ्ट करना था। ऊपर नहीं है काकरोच ना, ऊपर वाले पोर्शन में ना छोटे भाई का जो रूम है ना, हमने सोचा कि वहाँ पे सामान रख देते हैं। और कुछ मैंने ये अपनी कबर्ड में काफ़ी चीज़ें रख दी, भाभी के रूम की जो मेन मेन चीज़ें थी ना या टूटने वाली थी वो बॉक्सेस में डाल के मैंने अपनी कबर्ड में रख दी और बाकी जो सामान था वो छोटे भाई के रूम में रखना था। किचन की packing करने से पहले हमने सोचा कि छोटे भाभी के रूम का जो सामान है ना उसको ऊपर शिफ्ट कर लें। तो इधर सोनिया कह रही थी आप ही तुझे तो मैंने कूली बनाता हुआ। और यहाँ पे मैं रेसिपी भी साथ साथ शूट कर रही थी जो आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया कोकोनट ऑयल, और वो भी लास्ट वाले प्रोसेस उसका चल रहा था, मैंने कहा पहले पहले शूट कर लूँ। उसके बाद किचन का हमने सारा ही सामान जो है वो पैक करना था, क्योंकि किचन की हर एक चीज़ के अंदर काकरोच और उनकी आलो औलाद रहाइश पजीर थी, इसलिए सारा सामान ही हमने निकालना था बाहर। और ये दालें वगैरह बिल्कुल साफ़ थी, तो हमने सोचा कि नए सिरे से नई चीज़ें ही ला कर रखेंगे। तो दालें और लोबिया इस तरह की चीज़ें जो थी ना, सोनिया कहती आप ही चले हमें दे दें, तो इसको वेस्ट ना करें, ये मैं ले जाती हूँ। वैसे तो इनके अंदर कॉकरोच नहीं थे, ये अच्छी तरह ना एयर टाइट कंटेनर जो होते हैं ना अच्छी तरह ऊपर से बंद थे। सोनिया को मैं कह रही थी कि ये सारी चीज़ें ना निकाल के साथ साथ ही शापर अच्छी तरह से बंद करके रखती जाओ, क्योंकि इसके अंदर कॉकरोच जा सकता है, क्योंकि किचन में वैसे ही घूम रहे होते हैं। किन्ने की बंदा मारे, मार मार के भी बंदा थक जाता है तो दिल ख़राब होने लग पैंदा कि बंदा की करे। तो इसलिए हमने सोचा है कि हम स्प्रे करवा ही लेते हैं पूरे घर की। और वैसे भी उन्होंने कहा कि एक साल आपका इजीली गुजर जाएगा, कॉकरोच जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, कॉकरोच नहीं आएंगे। हुण अल्लाह करे उन्होंने ज़बान ना सच्ची होए। फेसबुक की मेरी एक फॉलोअर ने ना कॉकरोच घर से भगाने का एक मुझे टोटका भी भेजा था, तो लेकिन भाई कह रहा था उसका रिस्क क्यों लेना है, ऐसा ना हो फिर आ जाए, क्योंकि हमने भी बहुत ज़्यादा टोटके कर लिए थे। उसने मुझे ये टोटका भेजा था कि नीडो दूध लेना है तीन से चार टेबल स्पून और तीन से चार टेबल स्पून देसी घी लेना है। उसके अंदर जो है आंखों में डालते हैं ना सुरमा, वो पाउडर लेना है। अच्छी तरह ये तीनों चीज़ों को ना मिक्स करके ना जहाँ जहाँ से कॉकरोच आते हैं कॉर्नर पे ना ये थोड़ा थोड़ा लगा देना है, तो वो ना कॉकरोच भाग जाते हैं।
लिशा भी हमारी हेल्प के लिए आई हुई है। लिशा आप हमारी हेल्प करने करवाने आई हैं ऊपर ऊपर से। ओके मेरी प्यारी सी डोल, ये क्या है हैंड में?
असरा भाभी और अज़का भाभी भी हमारी हेल्प के लिए आई हुई थी, क्योंकि इतना ज़्यादा काम था ना, नीचे वाला सारा पोर्शन ही हमने ऊपर शिफ्ट करना था पैक करके वो भी। तो बच्चों ने अपनी ही चूचा लगाई हुई थी, तो हमने बच्चों का ना फिर वो कार्टून वगैरह लगा दिए। ज़ियान और अलीशा जो बड़े बच्चे हैं इन्होंने अपना ही कोठा सर पे चूका हुआ था। डिनर सेट के जो बर्तन थे वो हमने एक कार्टन में पैक कर लिए, क्योंकि ये टूटने वाले होते हैं ना, तो हमने सोचा कि अब एक एक क्या उठा के लेके जाएं, इससे बेहतर है कि कार्टन में ही ये सारे डाल के ना इसको पैक कर लें। काफ़ी ज़्यादा हैवी ये बॉक्स बन गया था, तो भाई ने उठा के ये ऊपर वाले रूम में रख दिया। ऊपर वाले पोर्शन में जो छोटा रूम है ना भाई का, हमने वहाँ पे सारा सामान एडजस्ट करना था, क्योंकि ऊपर वाले पोर्शन में भी हमने स्प्रे करवानी थी, लेकिन उस रूम को हमने कहा कि नहीं छेड़ेंगे, उसको लॉक ही रहने देंगे। वैसे तो ऊपर वाले पोर्शन में कॉकरोच नहीं है, लेकिन एहतियातन हमने कहा करवा लेते हैं, जरासीम वगैरह ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि उन्होंने कहा था कि एक साल कोई भी कॉकरोच नहीं आएगा। तो मैंने कहा लगे हाथ उधर भी करवा लेते हैं, ऐसा ना उधर पैदा हो जाए बाद में।
बस खाने का सामान जो था वो हमने पैक नहीं था किया और हमने पुलाव ही बना लिया था। भाभियाँ भी आई हुई थी, हमने कहा चलो पुलाव ही बना लेते हैं। तो उसके बाद ये भी बर्तन जो है वो हमने पैक कर देनी है। जस्ट नाश्ते के लिए तीन चार प्लेटें ही बाहर रखनी है, उसके अलावा सारा कुछ हमने पैक कर देना। ये जो हमारी खाने वाली चाबियाँ होती हैं ना, जिसमें रोटी रखते हैं, गर्म रहती है, इवन के इनको भी हमने खोल के देखा ना, इनके अंदर से भी कॉकरोच निकले, लेकिन हमें आइडिया नहीं था कि इनके अंदर भी जा सकते हैं, तो हमने इसको फिर बाद में फेंक ही दिया था। और ऐसे ही फीलिंग आ रही थी कि ये नास पिटे काकरोचों का, चूहों का और छिपकलियों का घर है, हम लोग तो यहाँ मेहमान आए हुए हैं। तो भाई जो है वो ऊपर चक्कर लगा रहे हैं बेचारे, सामान वगैरह ऊपर वाले पोर्शन में ना रख रहे हैं। तो ये हमने शापर मंगवा लिए थे, इसको अच्छे से गिरा लगा कर ना ये ऊपर रूम में रख रहे थे और काफ़ी ज़्यादा ये गत्ते और चीज़ें बच गई थी। सोनिया को मैंने कहा ये ले जाओ, हमने ज़रूर फेंकने हैं तो तुम ना बेच देना, बेच के कुछ खा लेना। काफ़ी ज़्यादा गत्ते जमा हो गए थे हमने ना, क्योंकि सारे ही अनपैक जो किए थे ना गत्ते, जो बॉक्सेस थे ना, तो वो हमने सोनिया को दे दिए। और यहाँ पे हमारा किचन जो है ये देखें, ये किचन के ड्रार और कबर्ड वगैरह मैंने ना एक हफ़्ता पहले ही तकरीबन कोई साफ़ की होगी, एक या डेढ़ हफ़्ता पहले, तो आप लोगों के साथ वीडियो भी शेयर की थी। तो आप देख सकते हैं कि फिर से कॉकरोच कैसे पैदा हो गए इतने ज़्यादा ना, I don't know कि इतने क्यों पैदा हुए हैं। जहाँ पे हमारा ये घर है ना, तो आसपास में पहले खाली प्लॉट हुआ करते थे, तो मुझे लगता है कि ये रीज़न हो सकती है क्योंकि लोग कचरा वगैरह फेंकते रहते हैं, फिर ऊपर घर बन जाते हैं, तो ये भी रीज़न हो सकती है कि बाद में फिर वो जरासीम पैदा होते रहते हैं। हालांकि हम लोग इतना सफाई का ख्याल रखते हैं, इसके अलावा हमने हेल्पर भी रखी हुई है, वो डेली ही क्लीनिंग करके जाती है, इसके बावजूद भी इतने जरासीम पैदा होते हैं। नेक्स्ट डे हो चुका है और आज फ्यूमिगेशन के लिए आना था, तो ऊपर वाला पोर्शन जो था वो वैसे ही था, क्योंकि ऊपर वाले सारे पोर्शन में ही करवानी थी स्प्रे, जस्ट जो है बाइक के रूम में नहीं थी करवानी। तो मैं अपने रूम की चीज़ें वो समेट रही हूँ, मैंने कहा जल्दी जल्दी चीज़ें वगैरह समेट लूँ इससे पहले कि वो आ जाएँ, क्योंकि अभी एक घंटा एक डेढ़ घंटा रहता था। तो मैं बेड शीट्स, पिलोज़, हर चीज़ ही मैंने ना अपने रूम की उठा के ना भाई के रूम में रख दी, क्योंकि बाद में मेरे माइंड में यही आते रहना था कि कहीं इसके ऊपर स्प्रे का छींटा ना पड़ गया हो, कहीं इस पर ना स्प्रे पड़ गई हो, तो इससे बेहतर है मैंने कहा हर चीज़ ही समेट लूँ।
तो गाइज़ ये मेरा रूम है, ये मैंने टेबल भी फ्री कर लिया, लैपटॉप वगैरह और चीज़ें उठा ली हैं। एक मिरर पड़ा हुआ था यहाँ पे, मेरा लैपटॉप था, और ये मेरा बेड है, इसकी बेड शीट्स वगैरह सारी उठा दी हैं, बस पिलो रखे हुए हैं। तो ये इन टाइम में जब हम लोग अस्का भाभी की तरफ जाएंगे ना फिर उठाऊंगी। और ये छोटे बेड की भी मैंने बेडशीट वगैरह उतार दी है, खालो खाली करता। और ये हमारा हॉल है, हॉल भी मैंने फ्री कर दिया है, बेडशीट वगैरह मैंने उतार दी क्योंकि स्प्रे होनी है ना, इसलिए ये सारा कुछ उठाना ज़रूरी था। तो ये कबर्ड्स भी मैंने फ्री कर दिए, बिल्कुल हॉल हमारा फ्री हो चुका है। इसके अलावा किचन जो है, किचन भी मैंने फ्री कर दी है, बस वो एक अदद बास्केट पड़ी हुई है। ये ऊपर वाला हॉल जो है वो स्प्रे के लिए बिल्कुल रेडी है। और ये सारा सामान हम लोगों ने ना छोटे भाई के रूम में रख दिया है, क्योंकि इस रूम में ना स्प्रे नहीं करवानी, क्योंकि सामान भी तो ज़ाहिर है कहीं रखना था। तो ये देखें भाई, टू मच सामान।
ये इधर बड़ा टेबल पड़ा हुआ था, बड़े टेबल के ऊपर भी सामान, इवन के ये चारपाई के नीचे भी सामान रखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे भी सामान रखा हुआ है। इवन के ये बास्केट पड़ी हुई है ना, ये बास्केट के ऊपर भी सामान पड़ा हुआ है। यानी कि छोटा सा रूम है लेकिन सामान से हमने फुल कर दिया। नीचे वाले किचन का सामान भी ना यहीं पे ला के रखा है ना, तो इसलिए ये सामान ज़्यादा हो गया। बस ये रूम हमने लॉक कर देना है, बाकी पूरे घर में ना स्प्रे करवानी है और काकरोच ਵੇਖਿਓ ਨੱਚ ਨੱਚ ਕੇ ਮਰਨਗੇ।
सामान वगैरह समेटने के बाद ना एक्स्ट्रा लाइट्स मैंने ऑफ कर दी थी क्योंकि ਬਿਜਲੀ ਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਬਿੱਲ ਆਉਂਦੇ ਆ।
तो अभी थोड़ी देर में हम लोग उधर जाएंगे, अभी जुम्मे का टाइम है, तो जुम्मे के बाद उन लोगों ने आना स्प्रे के लिए।
अब आपको नीचे वाला पोर्शन भी दिखा देती हूँ। कुछ चीज़ें रह गई थी वो भी हमने ऊपर शिफ्ट कर ली हैं। ये स्टैंड रह गए हैं लेकिन हमने इनको वॉश ही करना है, तो इसलिए ये स्टैंड पड़े हुए हैं और जो चीज़ें यूज़ करने वाली नहीं है बस वो पड़ी हुई हैं, बाकी सारी चीज़ें हमने उठा दी हैं। ये जो शीट है टेबल की शीट, ये भी हमने चेंज करनी है इसलिए ये भी पड़ी हुई है, लेकिन वो मेरा कुशन पड़ा हुआ मेरा फेवरेट, वो मैंने उठा लेना है। तो सामने जो फ्लावर्स पड़े हुए हैं इनका भी कुछ करना है। भाई को बोलती हूँ कि इनको भी उठा लें क्योंकि इनको भी संभाल देते हैं, स्प्रे ऐसा ना हो इसके अंदर भी जरासीम चले जाएं। सोफ़े जो हैं भाई ने इनको भी थोड़ा थोड़ा आगे कर लिया है क्योंकि दीवार के साथ साथ भी हमने स्प्रे करवानी है, क्योंकि घर का कोई भी कोना नहीं छोड़ना ताकि जरासीम दोबारा ना आ सके। और ये भाभी के रूम की कबर्ड है जहाँ पे वो कपड़े वगैरह रखती थी, इसको भी बिल्कुल फ्री कर लिया, यहाँ पे भी स्प्रे करवानी है। और मैं भाई को कह रही थी कि ये फूल भी उठा लेते हैं, स्प्रे के जरासीम ना इनके अंदर ना चले जाएं, लेकिन ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀਗਾ कि ऑलरेडी बहुत ਵੱਡਾ ਜਰਾਸੀਮ ਚਰਿੰਦਾ ਵਾ। भाई को ये आइडिया नहीं था कि एक अदद पैड़ी लेना, इसके अंदर चूहा भी क़याम पजीर है। तो भाई जस्ट ये चेक कर रहा था कि कॉकरोच वगैरह तो नहीं है, अगर होंगे यानी कि इसको भी स्प्रे करवा लेंगे। तो हमने तो इस पर्पज़ के लिए चेक किया था, लेकिन इसके अंदर से चूहा निकला, हमारी तो वहाँ ही चीखें निकल गई, भाई की नहीं निकली, मतलब मेरी चीख वहीं पे निकल गई। फिर हमने उसे भगाया क्योंकि हमें तसल्ली नहीं थी होनी। स्प्रे करने के लिए वो लोग आने वाले थे, तो भाई कह रहे थे आप लोग ना दूसरे घर चले जाओ, दूसरे भाइयों की तरफ मैं और भाभी चले गए थे। स्प्रे होने के बाद ना छः से सात घंटे के लिए उन्होंने कहा था कि आपने ना दरवाज़े जो हैं वो बंद रखने हैं, यानी कि हर चीज़ बंद रखनी है। तो इसलिए हम लोगों ने ना रात इधर ही स्टे करना है भाई भाभी की तरफ, और नेक्स्ट डे फिर हम लोग जाएंगे, फिर सफाइयाँ करेंगे और दोबारा से सारा कुछ जो है वो सेट करेंगे अच्छे से, सारा कुछ वॉश करने के बाद। जरासीम ना हर एक घर में ही होते हैं, लेकिन हमारे घर में ना बहुत ज़्यादा हैं। ये भाई भाभी लोगों का घर जो है ना, यहाँ पे बिल्कुल भी कॉकरोच नहीं है, कोई जरासीम नहीं है। हालांकि ये भाई लोगों का घर थोड़ा पुराना पुराना लगता है, हमारा घर बिल्कुल नया लगता है, तो फिर भी इतने जरासीम हैं। नीचे ना असरा भाभी जो है वो बच्चियों को सुला रही थी, तो लाइट ऑफ थी, तो फिर हम लोग ना सीधे ऊपर ही आ गए।
साइकिल कैसे सीखी?
और यहाँ पे बच्चे जो हैं बहुत खुश हो रहे थे हमें देख के, हालांकि डेली आना जाना हो जाता है तो फिर भी इतना खुश हो रहे थे।
बाबा ने सिखा दी।
ज़ियान यहाँ पे अपनी एक्टिविटी कर रहा था, यानी कि तीन कलर मिला के ना एक नया कलर बना रहा था। तो कह रहा था अस्मा फूफा मैं आपको दिखाता हूँ, मैं वाइट कलर बनाने लगा हूँ। मैं कहा ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਵਿਖਾ, लेकिन बेचारे का तजर्बा ना नाकाम हो गया, वाइट तो नहीं ਬਣਿਆ, कुछ और ही बन गया ਸੀਗਾ।
लेकिन ये है कि माशाल्लाह से हमारे जो बच्चे हैं ना, दोनों भाइयों के जो बच्चे हैं, अलीशा और ज़ियान, बहुत क्रिएटिव हैं और नई नई चीज़ें ना क्रिएट करते रहते हैं। रेड और ग्रीन कलर तो सेम था, एक्चुअली ये वाइट कलर बना रहा था, रेड और ग्रीन कलर इसने ठीक डाला था, लेकिन ये जो इसने ब्लू कलर डाल दिया ना, इसकी जगह पैरेट ग्रीन टाइप कोई कलर था वो डालना था, तो फिर वाइट कलर बनना था, तो लेकिन इसने गलत कलर ऐड कर दिया और इस वजह से इससे ना न्यू कलर नहीं बना। लेकिन फिर भी उसने कोशिश तो की ना, तो यही बड़ी बात है। तो यही करते हैं आज का व्लॉग एंड नेक्स्ट व्लॉग यहीं से स्टार्ट करेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।